जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही वै के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। अभी हम बात करने वाले हैं Central Stags versus Otago Volts के बीच में खेला जाएगा dream11 super smash T20 मुकाबला, उसको लेकर डिटेल्स में बात कर लेंगे। एक बात आप लोग ध्यान में रखिएगा, अभी जो हम बात करेंगे वो बस एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव दिखेंगे उसका अपडेट्स आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवाया जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम कर लेना है, इसी वीडियो के जाने हैं कमेंट सेक्शन में, और दोस्तों सबसे टॉप कमेंट में दिख जाएगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा। अब आइए हम बात कर लेते हैं विनिंग परसेंटेज को लेके। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ओटैगो वोल्ट्स की टीम थोड़ी सी फेवरेट रहने वाली है और इसके विनिंग चांसेस तकरीबन मैं बोलूँगा साठ परसेंट के आसपास है। वहीं अगर मैं बात करूँ यहाँ से सेंट्रल स्टैग्स को लेके, तो इसके विनिंग चांसेस तकरीबन फोर्टी परसेंट के आसपास है। नो डाउट अगर सेंट्रल स्टैग्स की आप बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे तो आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखेंगी और ओटैगो वोल्ट्स की मुझे बैटिंग डिपार्टमेंट जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रही है। तो बॉलिंग वर्सेस बैटिंग का मुकाबला आपको देखने को इस मैच में मिल जाएगा। आइए पहले हम देख लेते हैं दोनों टीम का जो स्क्वाड अनाउंस हुआ है इस मैच के लिए वो क्या है। स्क्वाड मैंने जो है वो टेलीग्राम पे पोस्ट कर रखा है, यहाँ पे आप जो लोग देखिएगा तो आपको दिख जाएंगे सेंट्रल स्टैग्स का स्क्वाड कुछ ऐसा: Tom Bruce captain, Doug Bracewell, J Clarkson, Dan Cleaver, J Field, G Hay, Jayden Lennox, G Leopard, Aiden Milne, Seth Rance, Blair Tickner और बी विगिंस। बात करेंगे सामने की टीम तो वहां से आपको दिख जाएंगे Hamish Rutherford, M Bacon, Neil Broom, Max Chu, Jacob Duffy, J Finney, Jack Gibson, L Johnson, Nick Kelly, Anaru Kitchen, Angus McKenzie, D Philip और माइकल रिपन। बॉलिंग में अगर आप बात करोगे तो इधर से आपको नजर आ जाएंगे माइकल रिपन चार ओवर डालते हुए, एनारो किचन चार ओवर डालते हुए, इसके अलावा आपको दिख जाएंगे यहाँ से जैकब डफी चार ओवर डालते हुए, मैट बेकन चार ओवर डालते हुए, सोलह ओवर ये डालेंगे। बाकी के चार ओवर के लिए पिछले मैच में जो है मैंने देखा था कि अगर मैं सही हूँ तो यहाँ से जॉस फिनी ने चार ओवर डाल दिया था, तो वो आज कितने ओवर डालते हैं वो देखने वाली बात होंगी। और जॉस फिनी ओपन भी कर रही है तो फिर आप लोगों के लिए वो अच्छे खासे पिक बन के सामने आ सकते हैं। डेथ बॉलिंग को लेकर बात करें तो इस टीम से आपको नजर आ जाएंगे एक तो टिकनर दिख जाएंगे, दूसरा सेथ रेंस और एडन मिलने दिख सकते हैं। और अगर इन तीनों के अलावा भी कोई डेथ में गेंदबाजी करता है दोस्तों तो वो आपको व्हीलर दिख सकता था, लेकिन यहाँ पे बेन व्हीलर जो है वो स्क्वाड में नहीं है, तो उसको लेकर आप लोगों को ज़्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। अगर इन टीम से बात करेंगे डेथ में तो आपको नजर आ जाएंगे एक मैट बेकन, दूसरा नजर आ जाएंगे आपको जैकब डफी। इनके अलावा अगर कोई तीसरा डेथ में गेंदबाजी करता है आपको नजर आ जाए तो उसके चांसेस बहुत ही कम है, बहुत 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 ज़्यादा कम होंगे। उनका नाम है दोस्तों यहाँ से माइकल डिपेन। सोलह से बीस में ये भी एक आध ओवर कभी कभी डाल देते हैं।
आइए दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस टूर्नामेंट में दोनों टीम का जो मुकाबला अभी तक खेले गए हैं वो कुछ कैसा रहा है। सेंट्रल स्टैग्स से पहले हम देख लेते हैं ओटैगो बोल्ट्स की। तो लास्ट मैच में नॉर्दर्न ब्रेव टीम को फेंटी लगा के आ रहे हैं, जहां पे नॉर्दर्न ब्रेव को पहले उन्होंने बल्लेबाजी का न्योता दिया था और बल्लेबाजी करते हुए एक सौ छियालीस रन खड़ा किए थे। और गेंदबाजी में बात कर लेंगे, एनाडो किचन यहाँ से चार ओवर डाल दिए थे, उन्नीस रन एक विकेट। जैकब डफी चार ओवर अड़तीस run zero wicket. Travis Muller जो कि अच्छे खासे गेंदबाज हैं वो सिर्फ एक ओवर डाले हुए थे, अठारह रन दिए हुए थे और एक विकेट लिए हुए थे। जोस फिनी चार ओवर बाईस रन दो विकेट और मैका डिपन चार ओवर सत्ताईस रन दो विकेट। अगर बल्लेबाजी में बात कर ले तो हमीश रदरफोर्ड किए हुए थे आठ रन, जोस फिनी दस रन। इन दोनों के लिए इस मैच में रन करना मुझे लगता है कि बेहद ही मुश्किल रहने वाला है। रीजन क्या है कि सामने आपको दिख जाएंगे एडन मिलने और सेथ रेंस बॉल नया नया बॉल से गेंदबाजी करते हुए, जो कि कभी किसी के लिए रन करना आसान नहीं होंगे उस पेस अटैक के सामने। उसके बाद नील ब्रूम बासठ किए हुए थे, अनारू किचन सोलह, डी फिलिप्स छः, एल जॉनसन 25, माइकल डिपन तीन, एम चू दस रन और एंकस मैकंजी सात रन किए हुए थे। अब आइए हम बात करते हैं सामने वाली टीम को लेके। लेकिन मैं आप सभी को एक टास्क दूंगा कि आप लोगों को इस टूर्नामेंट में जो भी मैच खेला गया है सेंट्रल स्टैग्स और ओटैगो वोल्ट्स का, उसको जाके एक बार आप लोग ज़रूर विजिट कर लीजिएगा, आपको वो बहुत फायदे देंगे। ठीक है, अगर यहाँ पे बात कर लेंगे सेंट्रल स्टैग्स की तो वो लास्ट मैच में सीटीवी के अगेंस्ट हार के आ रही है। गेंदबाजी में बात करेंगे डग ब्रेसवेल चार ओवर चौबीस रन दो विकेट, सेथ रन चार ओवर सैंतीस रन जीरो विकेट, टिकनर चार ओवर तैंतीस रन दो विकेट, बेन व्हीलर चार ओवर बाईस रन एक विकेट और जे लेनक्स चार ओवर इक्यावन रन दो विकेट लिए थे। लेनक्स को तो बीसवां ओवर मिल गया था, वहां पे उसको विकेट मिला हुआ था। बल्लेबाजी में बात कर लेंगे तो यहाँ से आपको नजर आ जाएंगे बी विगिंस तेरह रन, जी है बारह, क्लीवर जीरो, लियोपार्ड पच्चीस, टॉम ब्रूस छः, क्लार्कसन पच्चीस रन और तगड़े बैटिंग कर रहे थे यार, चौका छक्का में डील करने के लिए तैयार थे। और इससे पहले भी इन्होंने यही इनिंग खेला हुआ था लगभग सत्तर के आसपास में, जब हमारे बहुत बड़े डिफरेंशियल पिक थे। इसके अलावा डग ब्रेसवेल चौदह, व्हीलर स्क्वाड में ही नहीं है, टिकनर एक, रेंस आठ और जेडन लेनक्स सत्रह किए हुए थे। अब आइए हम बात कर लेते हैं डेथ बॉलिंग को लेके। तो यहाँ से आपको नजर आ जाने वाले हैं सेथ रेंस, इसके अलावा टिकनर और साथ में आपको दिख जाएंगे कौन, एडन मिलने। अब चलिए दोस्तों हम बात कर लेते हैं पुराने सीजन जो खेला गया था मुकाबला में, इसी साल के स्टार्टिंग में दोनों टीम के बीच में मुकाबला जो लास्ट का खेला गया था उसको लेके डिटेल्स में देख लेते हैं। यहाँ अगर हम बात करेंगे कुछ बड़े बैट्समैन को लेके तो जे क्लार्कसन लास्ट के नौ मैच में इस टूर्नामेंट के चौंतीस के एवरेज के साथ दो सौ तैंतालीस रन किए हुए हैं। सबसे बड़ी बात, आप स्ट्राइक रेट के ऊपर ध्यान दीजिए, एक सौ तिहत्तर का स्ट्राइक रेट है। ये इस सीजन अभी तक गेंदबाजी नहीं किए हैं, लेकिन दोस्तों अच्छे खासे गेंदबाजी भी हैं, अगर गेंदबाजी मिलता है तो फिर आपके लिए बहुत बड़े पिक हो जाएंगे। क्लीफर्ड ने लास्ट के दस मैच में दो सौ पच्चीस रन किए हुए हैं पच्चीस के एवरेज के साथ, और मुझे अभी भी इनका एक सौ पंद्रह वाला एक इनिंग याद है जो इसी टूर्नामेंट में खेल के आ रहे हैं। नील ब्रूम लास्ट के दस मैच में तीन सौ सात रन चौंतीस के एवरेज से, और अनारू किचन लास्ट के दस मैच में दो सौ उनसठ रन बत्तीस के एवरेज से इन्होंने रन किया हुआ है। ब्रेसवेल लास्ट के दस मैच में तेरह विकेट, ब्लेयर टिकनर लास्ट के दस मैच में यहाँ से किए हैं बारह विकेट, माइकल डिपन लास्ट के दस मैच में ग्यारह विकेट और अनारू किचन लास्ट के दस मैच में छह विकेट। लास्ट अगर बैटल की बात कर लें तो अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को खेला गया था। वहां पे देखिएगा दोस्तों क्या हुआ था आमना सामना में, रदरफोर्ड किए थे एटी टू रन, जोस फिनी बारह रन, ये कुछ ही दिन पहले मुकाबले की बात है। उसके बाद नील ब्रूम किए हुए थे तीस रन, उसके बाद निक केली चौबीस रन, अनारू किचन पच्चीस और डेल फिलिप्स किए हुए थे आठ रन। गेंदबाजी में देखिएगा सेथ रन चार ओवर तैंतीस रन एक विकेट। उसके अलावा बेन व्हीलर स्क्वाड में नहीं है, डग ब्रेसवेल चार ओवर उनतीस रन एक विकेट, टिकनर चार ओवर सैंतालीस रन एक विकेट, लेनक्स तीन ओवर तेईस रन एक विकेट और टॉम ब्रूस एक ओवर ग्यारह रन जीरो विकेट। बल्लेबाजी में क्लीवर ठोक दिए थे सेंचुरी। यही मैं कह रहा था ना कि यही सीजन में एक मैच खेल के आ रहे हैं, वो यही मैच था। सामने वाली टीम थी, डेन क्लीवर लगा दिए थे एक सौ चौदह रन, जी है छप्पन रन, टॉम ब्रूस जीरो, लियोपार्ड चार, इसके अलावा डग ब्रेसवेल जीरो और यहाँ से व्हीलर तो खेल ही नहीं रहे हैं। गेंदबाजी में बात करोगे तो आपको दिख जाएंगे जैकब डफी चार ओवर बत्तीस रन एक विकेट, किचन चार ओवर तैंतीस रन एक विकेट, जैक गिब्सन दो में बाईस रन जीरो विकेट, मैथ्यू बकन चार ओवर सैंतालीस सत्ताईस रन दो विकेट। रिपन के ऊपर ध्यान दीजिए भाई साहब, बहुत पीटे गए थे ये, तीन ओवर पचास रन जीरो विकेट, जोस फिनी दो ओवर उन्नीस रन जीरो विकेट। जोस फिनी आपको ओपन में कुछ रन करके भी देंगे, इस बात को आप लोगों को याद रख लेने हैं। इसके बाद चलिए हम बात करते हैं ईयर के स्टार्ट में जो मुकाबला खेला गया था अठारह जनवरी को, वहाँ क्या हुआ था। वहाँ पर दोस्तों सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट की टीम जो है वो ओटैगो को पाँच विकेट से रौंद दी थी। बल्लेबाजी में हमीश रदरफोर्ड चार किए हुए थे, नील ब्रूम फोर्टी टू, निक कैली, मुझे भाई ये प्लेयर बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत तगड़ा बैट्समैन है और टेक्निकल साउंडेड वाली बैट्समैन है, वो किए हुए थे twenty seven, L Johnson zero, Anaru Kitchen forty one run, Mitch Renwick पाँच, मैकल डिपन दस, नथन स्मिथ जो कि इन टीम से है ही नहीं, मैक-, मिचेल मैकलांगन भी नहीं है, जैकब डेफी जीरो रन। गेंदबाजी में ब्रेसवेल एक विकेट लिए, टिकनर तीन विकेट लिए हुए थे। इसके अलावा क्लार्कसन के ऊपर ध्यान दीजिए, तीन ओवर तीस रन दो विकेट लिए हुए थे। जी यॉर्कर भी इस बार इस टीम के साथ नहीं है। यहाँ से बात करेंगे बल्लेबाजी में क्लीवर उन्नीस रन, यॉर्कर यंग और रॉस टेलर को लेकर बात नहीं करेंगे। क्लार्कसन के ऊपर ध्यान दीजिए भाई, बल्ले से इन्होंने इकतीस रन किए हुए थे उन्नीस बॉल में, पांच चौका और एक छक्का। गेंदबाजी में मिचेल मैकलांगन को लेकर बात ही नहीं करेंगे, नथन स्मिथ को लेकर बात नहीं करेंगे। जैकब डफी जीरो विकेट लिए हुए थे, तीन ओवर चौंतीस रन, रिपन दो ओवर बीस रन एक विकेट, माइकल डे स्क्वाड में ही नहीं है, अनारू किचन एक ओवर दस रन जीरो विकेट। अब आइए हम बात कर लेते हैं सेकंड लास्ट मैच को लेकर। देखिए भाई इस स्टैट्स का बहुत ज़्यादा यूज आपको नहीं पड़ेगा, लेकिन मान लो कोई नया प्लेयर खेल लेता है तो आपको तो कम से कम मालूम होना चाहिए कि उसका रोल क्या रहने वाला है। तो सीडी का मुकाबला हुआ था ओटैगो के साथ, लास्ट जो ये मुकाबला खेला गया था वो आपको आठ जनवरी को खेला गया था, ठीक है। इसमें सीडी पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे खड़ा किए थे दो सौ तेईस रन पाँच विकेट पे, यॉर्कर किए हुए थे एक सौ छः रन। इसके अलावा बी विगिंस छः सोलह रन, डब्ल्यू यंग पचास, ये दोस्तों यहाँ से यॉर्कर यंग खेलेंगे नहीं। डेन क्लीवर एक जे क्लार्कसन प्रमोट हुए थे, बहुत तगड़े बैट्समैन है, हार्ड हिटिंग करना जानते हैं, फील्डर आपको पे कैचिंग पोजीशन पे रहेंगे। क्लार्कसन पैकेज के रूप में काम करते हैं, अगर गेंदबाजी करते नजर आ जाए तो भाई सब कैप्टन के आपके प्रबल दावेदार में से एक बन जाएंगे। मैं तो बोलूंगा मिनी जीएल जीएल में आप जरूर क्लार्कसन को कैप्टन वीसी ट्राई कीजिए। डग ब्रेसवेल छः, लियोपार्ड एक रन। गेंदबाजी में देखिएगा अनारू किचन दो ओवर चौंतीस run zero wicket, Jacob Duffy चार में चौवालीस रन एक विकेट, मिचेल मैकलांगन चार ओवर इकतीस रन एक विकेट, मैथ्यू वैकन तीन ओवर बयालीस रन एक विकेट, एमरे तीन ओवर चौंतीस रन एक विकेट और माइकल रिपन चार ओवर पैंतीस रन एक विकेट। अगर आप ओटैगो का बल्लेबाजी देखोगे तो भाई सब निक केली के ऊपर ध्यान दे दीजिएगा। 75 रन 54 बॉल सात चौका तीन छक्का, तगड़े बैट्समैन है। जरूर आप लोग मिनी जीएल जीएल में कंसीडर कीजिए। यहाँ तक कि मुझे स्मॉल लीग में भी लेने को बहुत मन है, लेकिन दोस्तों उतना रिस्क लेना थोड़ा टफ हो जाएंगे। लेकिन ओटैगो के तरफ से मैं बोलूँगा कि टॉप दो को आप अगर आप छोड़ते हो, रीजन क्या है कि भाई एडन मिलने की बॉल रहेगी, रन करना कभी आसान नहीं होगा, तो आप निक केली के साथ उस कंडीशन में स्टिक कर सकते हो। नील ब्रूम पंद्रह किए हुए थे। इसके अलावा आप लोग देखोगे एनारो किचन पंद्रह किए हुए थे, मिच मैकलांगन जीरो, माइकल रिपन पाँच, जैकब डफी यहाँ से किए हुए थे छः रन। ब्रेसवेल चार ओवर इकतालीस रन दो विकेट, टिकनर एक विकेट लिए हुए थे, क्लार्कसन कुछ भी नहीं किए हुए थे, एजाज पटेल अभी दोस्तों यहाँ पे है ही नहीं, वर्नेट दो ओवर अठारह रन जीरो विकेट। अब आइए फटाफट देख लेते हैं दोस्तों ड्रीम इलेवन का टीम। विकेट के पीछे बात करें तो आपके लिए सबसे बेहतर चॉइस मुझे दिख रहा है वह सब डी क्लीवर। बैटिंग में आपके लिए Neil Broom, Hamish Rutherford, Tom Bruce, ये तीनों सबसे बेहतर पिक हैं। इसके अलावा एक प्लेयर मुझे लगता है कि आपके लिए स्पेशल पिक हो सकता है, उसका नाम है निक कैली। खेलते हैं, जरूर आप लोग अपना स्पेशल फोकस इनके ऊपर कर सकते हो। ऑलराउंडर से बात करेंगे Doug Bracewell, Michael Rippon, Anaru Kitchen आपके लिए बेहतर पिक बन जाएंगे। अगर कुछ अलग करने का मन करे जे क्लार्कसन को ट्राई कर लीजिएगा। बीस पच्चीस बॉल में अपना काम ये कर देते हैं, उससे ज़्यादा इनको चाहिए नहीं। अगर उससे ज़्यादा इनको मिल गया तो वैसे सब सामने वाली टीम समझो कि गेम छोड़ के ही जाएंगी, उसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है, इतने तगड़े हीटर हैं। बॉलिंग में आपके पास एडन मिलने होना चाहिए, इसके अलावा सेथ रेंस और जैकब डफी, ये तीन तो होना ही चाहिए। अब देखिए टिकनर को और मैथ्यू बेकन को मैं ट्राई करने का कोशिश करूंगा अपने फाइनल टीम में। अगर मेरे पास जो है मान लो कि क्रेडिट बचते हैं दूसरी एप्लीकेशन पे, तो फिलहाल मैं जाऊंगा यहाँ से जोश फिनी के साथ, और ये मेरा टीम फिलहाल फाइनल बन रहा है सभी एप्लीकेशन के लिए, क्योंकि ये टोटली बैटिंग ट्रैक पिच दिखेंगे जहां पे आपको टारगेट 180 के आसपास देखने को मिल सकते हैं। उसी अकॉर्डिंग मैंने अपने टीम में बैट्समैन कुछ ज़्यादा ही लेने को सोचा है और मुझे लगता है कि इस मैच में आपको बैट्समैन को प्रीफर करना भी ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए। टीम प्रीव्यू को लेकर बात करें, विकेट के पीछे डी क्लेवर को लिया हुआ है। बैटिंग में नील ब्रूम, रदरफोर्ड और टॉम ब्रूस को मैंने ट्राई किए हुए हैं। ऑलराउंडर से बात करें तो Doug Bracewell, Rippon, Kitchen, Finney को मैंने ट्राई किए हुए हैं। बॉलिंग में एडन मिलने, सेथ रेंस और जैकब डफी को मैंने अपनी टीम में लिए हुए हैं। अब आते हैं कैप्टन बीसी को लेके, तो मैं आपको बोलूंगा कि पहले आप लोगों को पांच कैप्टन बीसी मैं दे रहा हूं, उसको आपको जीएल में, मिनी जीएल में रोटेट करना है। रोटेशन पॉलिसी में आपके बीस टीम बनेंगे। मैंने आपको जीएल का वीडियो प्रोवाइड करवा भी रखे हैं, बीस टीम वाला, बीस टीम से जीएल कैसे करें खेलें, उसको अगर आप लोग नहीं देखे हो तो जाके एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। पांच में पहला मैं जिसका नाम लूंगा उनका नाम है दोस्तों यहाँ से डग ब्रेसवेल, दूसरा मैं नाम लूंगा अनारू किचन, तीसरा मैं बोलूंगा यहाँ से हैदर, यहाँ से हेमिश रदरफोर्ड, चौथा नील ब्रूम, पांचवा रिपन, और मैं दोस्तों दो प्लेयर का नाम जरूर यहाँ ऐड करना चाहूँगा, डी क्लीवर और टॉम ब्रूस। इसके ऊपर किसी का ध्यान नहीं होगा, आप लोग जरूर इसके ऊपर अच्छा खासा ध्यान देके चल सकते हो। स्मॉल लीग में मैं जिसको कैप्टनसी फिलहाल दे रहा हूँ वो मेरे कैप्टन होंगे डग ब्रेसवेल, और वीसी मैंने फिलहाल अनारू किचन को दिया हुआ है। और ये मेरे फाइनल टीम बन जाएगा सभी एप्लीकेशन के लिए, जहां कहीं मैं खेलूंगा सेम टीम के साथ खेलूंगा। अगर कोई चेंजेस होगा तो उसका अपडेट्स मैं आपको टेलीग्राम पे जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा।
अब आइए दोस्तों हम बात कर लेंगे यहाँ पे सुपर स्मैश में जो एक्शन 22 पे आप लोगों को बाय सेल करने हैं उसको लेकर थोड़ा सा, ठीक है। उससे पहले आप लोग अभी कमेंट सेक्शन में जाइए और बताइए कि द एसेज आप लोगों का जो खेला जा रहा है दूसरा टेस्ट मैच वो कैसा जा रहा है। वह सब कैप्टन स्मिथ और वीसी लाबुशेन ने आपके लिए क्या काम किया उसको लेकर फीडबैक आप लोग कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर दीजिए। जब दोस्तों आप इस मैच के ऊपर क्लिक करोगे बाय सेल वाले सेक्शन पर जाना और जो प्लेयर लगे कि आज अच्छा खेल सकता है उसको बैक कर लो, जो लगे कि आज के मैच में अच्छा नहीं करेगा उसको आप आराम से सेल कर सकते हो। ये आपको खुद से सोचने पड़ेंगे, क्योंकि देखो इन सब चीज़ में अगर आप कॉपी करते हो तो मुझे लगता है कि फिर आप सीखने की कोशिश नहीं कर रहे हो, और सीखने का कोशिश नहीं करोगे तो भाई आप फैंटेसी में कभी प्रॉफिट नहीं जाओगे। ये मैं आपको आज गांठ बांध करके दे रहा हूँ, ये बात कड़वी है लेकिन सच है दोस्तों। जब तक आप सीखने का कोशिश नहीं करोगे आपको फैंटेसी में प्रॉफिट नहीं होगा। तो आप लोग देख लीजिए यहाँ से, जैसे कि मैं बोलूँगा टॉम ब्रूस का आप लोग बाय कर सकते हो, इसके साथ आप लोग जो है डग ब्रेसवेल को बाय कर सकते हो। क्लार्कसन चला तो वैसे सब आपको तगड़े प्रॉफिट देंगे, नहीं तो ये आपको मिनिमम 10-20 पॉइंट तो देंगे, तो बाय कर सही कर ही सकते हो। एडन मिलने भी ठीक ठाक बाय के पिक है। इसके अलावा गेंदबाज को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा बाय करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वो आपको मिनिमम उतना पॉइंट देंगे ही। मैं यहाँ से नील ब्रूम भी आपके ठीक ठाक बाय के पिक बन जाएंगे, हेमिश रदरफोर्ड भी अच्छे खासे बाय के पिक हैं। उसके अलावा यहाँ से मैं बोलूँगा कि आप लोग जोस फिनी को भी बाय कर सकते हो, और डिपेंड अनारोकिचन, जैकब डफी, ये तीनों भी ठीक ठाक बाय के पिक हैं। तो आप लोग देख लीजिए, जो आपको लगता है कि इसका दिन आज अच्छा हो सकता है उसको आप लोग बाय कर लीजिएगा। टॉस के बाद भी आप लोग 20 टाइम्स तक बाय कर सकते हो। बात करेंगे मल्टीबैगर में, तो आपके सामने ये कुछ पिलर खुलेंगे, वहाँ पे आप लोग को क्या करना है, जो मैंने मल्टीबैगर विनिंग का टिप्स दे रखा है आपको इन सेक्शन से 5 पिलर को भाई सब मल्टीबैगर में 10 दफ़ा होल्ड कर लेने हैं, ठीक है। जिसके पास बजट ठीक ठाक हो, नहीं जिसके पास बजट नहीं हो वो मैं बोलूँगा कि मल्टीबैगर से थोड़ा दूरी बना के ही चलें। जिसका बजट ठीक ठाक हो कभी भी मल्टीबैगर एक पिलर के साथ खेलने मत जाओ, क्योंकि एक प्लेयर के साथ खेलोगे 17-18 में से कौन हाईएस्ट पॉइंट गेटर होंगे, उस चक्कर में आपका पैसा अच्छा खासा चला जाएगा, ठीक है। तो आप कम से कम 5 प्लेयर को ट्राई कीजिए मल्टीबैगर पिक में, और सभी को दोस्तों 10 दफ़ा या फिर 5 दफ़ा या फिर मेरे जैसे 25 दफ़ा आप लोग जो मल्टीबैगर में पिक करके रखिए। मुझे उम्मीद है कि उस 5 में से कोई एक जो है वो हाईएस्ट पॉइंट पॉइंट गेटर बन जाएगा। अगर आप लोग 10 मैच में पिक करते हो तो इतना तो कम से कम कह सकता हूँ कि आप 5 मैच में उन्हीं 5 में से बैठा लोगे हाईएस्ट पॉइंट गेटर। अगर ये नहीं बैठा पाते हो तो फिर आपको क्रिकेट में थोड़ी सीखनी होगी, ठीक है। तो आप लोग 5 प्लेयर को कम से कम 10 या 5 दफ़ा यहाँ पे मल्टीबैगर में होल्ड करके रख लीजिए। स्विच टू प्रीमियम से स्विच टू मल्टीबैगर पर आ जाइए। यहाँ आने के बाद आपको दिख जाएंगे ये 5 प्लेयर, इनमें आपको जो भी लगता है हाईएस्ट पॉइंट गेटर बन सकता है। यहाँ से आप सिर्फ किसी एक या दो ही प्लेयर को होल्ड करके जाइए तो आपको अच्छे प्रॉफिट हो जाएंगे। और मैं यही रिकमेंड करूंगा कि कम से कम यहाँ भी अपना होल्ड शेयर जो है वो 10 दफ़ा लेके रख लीजिए। एंड ऑफ द वीक या एंड ऑफ द मंथ आपको अच्छे खासे प्रॉफिट दे के जाएंगे। अब आइए हम बात कर लेते हैं वो एप्लीकेशन पे जहां मेरे इन्वेस्टमेंट इस मैच में अच्छे खासे रहने वाले हैं। तो आप लोग जब यहाँ पे टेलीग्राम पे आने के बाद ऊपर वाले पिन मैसेज के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने सारे एप्लीकेशन खुल जाएंगे। इसमें दोस्तों नंबर छः पे है स्पोर्ट्स सी, इस पे मैं इस मैच में अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करूंगा। बाकी सारे एप्लीकेशन भी बेस्ट है, आप जहां भी खेलना चाहो खेल सकते हो, या फिर इनमें से कोई अलग भी एप्लीकेशन आपके पास है जिसको मैं प्रमोट नहीं कर रहा हूँ वहाँ भी आप खेल सकते हो, कोई दिक्कतें नहीं है। लेकिन मेरा इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा स्पोर्ट्स पे ज़्यादा रहेगा। और यहाँ आइए थोड़ा सा यार हेलो लूडो एप्लीकेशन है, फ्री टाइम में लूडो खेलो और यहाँ से भी थोड़ा बहुत अमाउंट आप निकाल लो। बाकी उम्मीद करते हैं कि ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और कमेंट सेक्शन में जाके अपना प्यारा सा एक कमेंट जरूर कीजिए।